नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। CAA लागू हो चुका है, उसका नोटिफिकेशन भी आ चुका है और अब CAA को लेकर जहां विपक्ष इस मामले को लेकर प्रतिक्रिया दे रहा था, CAA को गलत बता रहा था, तो वहीं अब अमेरिका ने भी इस मामले को लेकर, अमेरिका और UN दोनों ने ही इस मामले को लेकर कहा है कि अब CAA Muslim के लिए खिलाफ है, ये कानून भेदभावपूर्ण है। वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के ही एक सांसद जो है उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ करते हुए बड़ा दावा कर दिया और कहा है कि प्रधानमंत्री की लोकप्रियता इतनी ज्यादा अविश्वसनीय है कि उनकी लोकप्रियता पार्टी लाइन से भी परे है और एक बार फिर से जो है वो प्रधानमंत्री जो है पद पर विराजमान होंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, क्या है पूरा माजरा, आइए एक एक करके विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि संयुक्त राष्ट्र यानी UN और अमेरिका को CAA से आखिर क्या जो है तकलीफ है। तो UN और अमेरिका द्वारा नागरिकता संशोधन कानून CAA को लेकर चिंता जाहिर की गई है। बीते मंगलवार को संयुक्त राष्ट्र द्वारा CAA को भेदभावपूर्ण बताया गया, जबकि अमेरिका का कहना है कि वह इस मामले पर अपनी पैनी नजर बनाए हुए हैं। राइटर्स के साथ हुई खास बातचीत के दौरान अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता ने कहा, हम 11 मार्च को जारी किए गए CAA की अधिसूचना को लेकर परेशान हैं। पूरे मामले को लेकर हम गहनता से विश्लेषण कर रहे हैं कि वहां इसे कैसे लागू किया जाएगा। अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता ने आगे कहा, धार्मिक आजादी को सम्मान और सभी समुदाय के लिए कानून के तहत समान व्यवहार लागू करना मूलभूत लोकतांत्रिक सिद्धांत है। यही नहीं, भारत में लागू किए गए CAA कानून की मानवाधिकार कार्यकर्ता और इससे जुड़ी संस्थाएं भी अपना निशाना बना रही है। ह्यूमन राइट्स वॉच एंड जो है एमनेस्टी इंटरनेशनल ने CAA को मुसलमानों के खिलाफ भेदभाव के रूप में दिखाया है। बता दें कि भारत की मौजूदा सरकार ने 2019 में CAA को संसद में पेश किया था। इस दौरान इसे दोनों सदनों में कामयाबी मिली थी। हालांकि उस दौरान कई जगहों पर हिंसक झड़प भी देखने को मिली थी। इसके बावजूद सरकार अपने फैसले पर अडिग रही। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि लोकसभा चुनाव से पूर्व देश में CAA कानून को लागू किया जा सकता है। ठीक वैसा ही हुआ। भारत में जल्द ही लोकसभा का चुनाव होने वाला है और उससे कुछ महीने पूर्व बीते 11 मार्च को केंद्र सरकार ने कानून को लेकर अपनी अपनी जो अधिसूचना है वो जारी की है। नागरिकता संशोधन कानून के तहत अब भारत के पड़ोसी देशों में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए Muslim समुदाय के लोगों को छोड़कर हिंदू और सिखों समेत अन्य धर्मों के लोगों को भारत की नागरिकता दी जाएगी। अब ऐसे में अगर आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से CAA इनके लिए परेशानी का कारण बन रहा है। इनको ऐसा लगता है कि CAA जो है भेदभावपूर्ण है, उनको लगता है कि CAA मुसलमानों के खिलाफ भेदभाव करता है, जबकि पहले ही विपक्ष के द्वारा फैलाए गए झूठ और जिस तरीके की प्रतिक्रियाएं आई उसे लेकर उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से स्पष्ट कर दिया है कि ऐसा कुछ भी मामला नहीं है। साफ तौर पर उन्होंने जो बात कही है वो ये कहा है कि ये नागरिकता देने वाला कानून है, नागरिकता छीनने वाला कानून नहीं है। जी हाँ, आपने सही सुना। ये उन्होंने यानी गृह मंत्री Amit Shah ने साफ किया है कि जो rahul gandhi है, जो खड़गे हैं, केजरीवाल है या फिर असदुद्दीन ओवैसी है, ये सभी जो है CAA को लेकर भ्रम फैला रहे हैं, यानी झूठ फैला रहे हैं।
ऐसा कुछ भी नहीं है कि CAA से आपकी नागरिकता चली जाएगी, बल्कि उल्टा CAA से नागरिकता दी जाएगी। अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से आए शरणार्थियों को दी जाएगी ये लोग। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से विपक्ष इसे भी एक राजनीतिक एजेंडा बनाना चाहता है। और अब इसमें जो है UN और अमेरिका की भी जो है एंट्री हो गई है। UN और अमेरिका की एंट्री की जब हम बात करते हैं तो इस वजह से ही कह रहे हैं क्योंकि इस मामले को लेकर लगातार जो है CAA को लेकर अब अमेरिका कह रहा है कि हमने अपनी पैनी नजर जो है बनाई हुई है। संयुक्त राष्ट्र भी इसे लेकर जो है चिंतित बता रहा है अपने आप को। तो ऐसे में अगर आप देखेंगे भारत की विपक्षी पार्टी जो आलोचना कर रही है, इसी बीच अब अमेरिका और संयुक्त राष्ट्र ने भी इस पर चिंता जो है जताई है। संयुक्त राष्ट्र ने CAA को भेदभावपूर्ण बताया है। संयुक्त राष्ट्र ने मानवाधिकार उच्चायुक्त के कार्यालय में एक प्रवक्ता ने राइटर से कहा कि CAA मूलभूत रूप से भेदभावपूर्ण है। उन्होंने कहा कि जैसा कहा है कि CAA मूलभूत जो है, उन्होंने कहा जैसा कि हमने 2019 में भी कहा था, हमें चिंता है कि भारत का CAA मूलभूत रूप से भेदभावपूर्ण है, भारत के अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दायित्वों का उल्लंघन करता है। प्रवक्ता ने इस दौरान ये भी ये बताया कि उनका कार्यकाल अभी यह मालूम करने की कोशिश कर रहा है कि CAA के नियम अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून के अनुकूल है या नहीं। साथ ही अमेरिकी सरकार ने भी इस कानून को लेकर चिंता जाहिर की है। अब एनआरसी की वापसी का डर अमेरिकी विदेश मंत्रालय के एक प्रवक्ता ने ईमेल पर राइटर्स को बताया कि हम 11 मार्च की CAA की अधिसूचना को लेकर चिंतित है और उस पर पैनी नजर भी बनाए हुए हैं। एक दूसरी तरफ अमेरिका के सांसदों का कुछ और भी दावा है क्योंकि उनके सांसदों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के तारीफों के पुल बांधने भी शुरू किए हैं। एक तरफ इस तरीके का बयान है, दूसरी तरफ उनकी तारीफ भी की जा रही है। क्या कुछ कह रही हैं और कौन कह रहा है, विस्तार से समझिए। तो प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता लोकप्रियता किसी से छिपी हुई नहीं है। वो देश ही नहीं विदेश में भी काफी लोकप्रिय है। ऐसे में अमेरिका के एक सांसद ने विश्वास जताया है कि आगामी लोकसभा चुनाव में वो फिर से निर्वाचित होंगे। जॉर्जिया से रिपब्लिकन सांसद रिच मैकॉर्मिक ने एक इंटरव्यू में कहा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi काफी लोकप्रिय हैं। मैं भारत में था, मैंने प्रधानमंत्री Modi और अन्य कई सांसदों के साथ दोपहर का भोजन किया और पार्टी में उनकी लोकप्रियता देखी। कोई है जो मुझे लगता है कि करीब सत्तर फीसदी लोकप्रिय है तो वो Modi है। वह फिर प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। वहीं रण, जो है रणनीतिक संबंध प्रभावित होंगे। उन्होंने एक सवाल में जवाब देते हुए कहा कि अर्थव्यवस्था, विकास, सभी लोगों के प्रति सद्भावना पर उनके प्रगतिशील दृष्टिकोण को देखना, दुनिया भर में प्रवासी भारतीयों के प्रति उनके आवेदन और सकारात्मकता को देखना हुए विश्व जो है वैश्विक अर्थव्यवस्था, उनके रणनीतिक संबंध प्रभावित होंगे। मैं बहुत सकारात्मक तरीके से उनके प्रभाव की उम्मीद करता हूँ। चार से आठ प्रतिशत की वृद्धि। उन्होंने कहा कि Modi के नेतृत्व में भारतीय अर्थव्यवस्था सालाना चार से आठ प्रतिशत की वृद्धि कर रही है। यदि आप अब अन्य देशों के साथ काम करने की उनकी इच्छा को देखते हैं तो मैं वहां के लिए एक चेतावनी दूंगा। कभी-कभी थोड़ा बचना भी जरूरी है, जो बहुत सारे लोग करते हैं। उन्होंने चीन द्वारा की गई कुछ चीजों की नकल की। उनके पास आगे बढ़ने का विश्वसनीय लाभ होगा क्योंकि व्यवसाय एक विस्तारित बाजार में भारत में प्रवेश करना चाहते हैं।
चीन जैसे देशों का विरोध। तो आपको बता दें कि मैककॉर्मिक ने आगे कहा कि जब हम उन तकनीकों को साझा करते हैं जिन पर हमें भरोसा है, तो हमें बस ये सुनिश्चित करना होगा कि हम इसे ऐसे इस्तेमाल करें जो दोनों देशों के लिए लाभकारी हो। अच्छी बात यह है कि हम आक्रामक रुख नहीं देखते हैं जैसा कि हम चीन से देखते थे। वास्तव में हम चीन जैसे देशों का विरोध करने के लिए भारत के साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण रणनीतिक और सामरिक सहयोग देखते हैं जो निरंकुश है। हम ऐसे संबंध बनाए हैं जहां सच्चा विश्वास हो। जी हाँ, उन्होंने कहा कि हमें यह सुनिश्चित करने की जरूरत है कि हम ऐसे संबंध बनाएं जहां सच्चा विश्वास हो और हम यह महसूस करते रहे हैं कि भारत ईमानदार है। वे हमारी तकनीकों को चुराने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, वे उन्हें साझा करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा करने के लिए अपने आर्थिक लाभ का उपयोग करना बिल्कुल ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से एक तरफ CAA को लेकर चिंता और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफों के पुल भी अमेरिका बांध रहा है और UN को भी इस चीज़ की जो है टेंशन है वो पैनी नज़र बनाने की बात कर रहा है। तो यहाँ कहीं ना कहीं दो टुक और दो तरीके के अलग-अलग जो अगर आप कहेंगे जवाब और वातावरण देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है। इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें Comment सेक्शन में Comment करके ज़रूर से ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।